हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भुने हुए आम का पन्ना। तो इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आम को भून लेंगे। आप इसको आग में भी भून सकती हैं और इसको अलट पलट के अच्छे से हम भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आम मैंने बहुत अच्छे तरीके से भून लिया है। अब इसको हम छील लेंगे और इसका छिलका निकाल देंगे। तो आम को धुल के मैंने छील लिया है। अब इसका जो पल्प है उसको निकाल लेंगे और गुठली बाहर कर देंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगता है भुने हुए आम का पन्ना। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं और बहुत इजी है बनाना। तो इसी तरह हम सारे पल्प निकाल लेंगे और इसको हम मिक्सी जार में डालेंगे और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो इसमें आम का पल्प डालेंगे और पुदीना की पत्ती। और फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने ठंडा पानी डाला है। ठंडा पानी डाल के इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकती हैं पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। इसमें और ठंडा पानी हम मिक्स करेंगे। तो ठंडा पानी डालने के बाद फ्रेंड्स, हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। तो जीरा को मैंने भून के पीस लिया है। तो भुना हुआ जीरा पाउडर मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें हम काला नमक डालेंगे। काला नमक फ्रेंड्स आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ठंडा पानी लिया है। अगर आप ठंडा पानी ना लें तो इसमें आइस क्यूब डाल दें जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। तो सबको मिक्स करेंगे और इसको एक गिलास में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको भुने हुए आम का पन्ना कैसा लगा।